हेलो, आज मैं बनाने जा रही हूँ, सबकी फेवरेट, राज का चौरी, पानी पूरी, टिक की, राज का चौरी, ये सब सबकी फेवरेट होती है, तो चलिए, इसको कैसे बनाते हैं? एक बवल मैंदा, ओओफ़ वनफ़ शोजी, 1 4th spoon baking soda or 1 4th half spoon salt 2 tablespoon oil mix कर लेते हैं ताकि हमारी पूड़ी अच्छी से फूल जाएं क्रिस्पी बने सूजी इसलिए डालते हैं क्योंकि पूड़ी प्रिस्पी बन जाएगी क्रंची टेस्ट आता है वो सूजी की वज़े से आता है इसलिए हम इसमें सूजी अट करते हैं और हम इसको पानी अट कर लेते हैं हम इसको इसको सिर्फ पराठे की तरह से बेलना है और कुछ ने तो इसलिए इसको हम सॉफ्ट हो तयार करेंगे की पूड़ी पराठा सॉफ्ट हो सी बनते हैं अच्छे से इसको हम करीब 15-20 मिट ढखके रखते हैं ताकि यह बलकुल सॉफ्ट हो तयार हो जाए अब हम इसको 15-20 मिट ढखकर रख देते हैं यह दिखिए 15-20 मिट ढखने के बार यह की सॉफ्ट हो तयार है देखिए ज्ट प्रॉट से एक जैसी बेलेंगे जैसे यह अच्छे से फूल जाए तो दुला साथ गर्म देख लें पूरी तल्लें से पहले गर्म हुआ है तेल की नहीं हुआ है यह हो गया है तेल अच्छे से फवार यह पूरी लट लट लटे तियार यह देखिए मैंने यह पूरियां तल ली है अब हम इसको इसको फिलिंग करते हैं और बताते हैं यह कैसे चाट बनती है चलिए यह देखिए इसको उन्हें अंदर से कर लिया है अब हम इसमें पपड़ी डालेंगे इसमें हम चने डालेंगे मुझे चने पसंद है इसलिवेंद चने डालेंगे उबले हुए कटे हुए आलू इसमें आप स्प्राउट्स भी डाल सकते हैं अपनी चॉइस के कोई भी चीज डाल सकते हैं इसमें दही बड़े का जो बड़ा होता वो भी डाल सकते हैं और इसमें यह इमली की मीठी सोंट दोड़ी है यह मैंने दही लिया इसको फेटा हुआ इसमें मैंने तीन चम्मच चीनी मिला हुए अच्छी से मिक्स की हुए और इसमें थोड़ा सा हम काला नमक मिक्स कर देते हैं थोड़ा सा मिर्ची थोड़ा काला नमक थोड़ी सी बिर्ची और यह थोड़ा सा समें सॉल्ट हमने मिक्स कर दिया है चीनी पहले सी मैंने मिक्स करके रख्यों थी तीन चम्मच इसमें एक बाल दही में अब हम इसमें थोड़ा साम यह नमकीन मूंक की जो दाल आती है रेडिमेट खाने की वो भी डाल देते हैं यह डालते हैं थोड़ी सी हरी चटनी टमाटर वाली भी डाल सकते हैं लेकिन मैंने यह धनिया पुदीना हरी मिर्ची खटाई आम चूर इससे मैंने बनाई दी है थोड़ा सा इसमें फिर से मीठी सौंट डालते हैं थोड़ा सा दही मिक्स करते हैं आप तही सोंट चटनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा अनार दाने थोड़ा सी मूंफली भी पसंद है तो इसमें बरीक से चने की दाल मूंफली यह भी मैंने डाला हुआ है इसमें मुझे दही थोड़ा सा जाद ही पसंद है इसलिए मैं दही भी और मिक्स करती हूं अच्छे से थोड़ा सा धनिया यह लीजे आपकी राजकचोरी आपकी राजकचोरी रेड़ी है जल्दी से खाईए और मुझे बताईए आपको कैसी लगी तेंक्यू